नमस्कार अन्पुर्ण नयार आल्या में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे कर्ड सैंड्विट ये डाइट में भी खाया जा सकता है और बहुत हेल्दी नाचता है आज हम बनाएंगे दही के सैंड्विट उसके लिए हमें गाड़ा दही चाहिए सबसे पहले हम एक सूती कपड़े में दही को डाल लेंगे फिर हम उस कपड़े को किसी भारी चीज की मदद से बाल में लटका देंगे उसको हम 20-25 मिनट तक लटका हैने देंगे जिससे उसका स सारा पानी निकल जाएगा और हमारा गाड़ा दही कपड़े में रह जाएगा अब हमारा गाड़ा दही तैयार है अब हम इसको बड़े बॉल में निकाल लेंगे इसका कि हमारी सब्जियां इसमें आसानी से मिल सके हम इसमें काजर, फ्याज, शिम्ला मिर्च और बंदगो भी डालेंगे इसमें आप अपनी पसंद की सब्जियां भी डाल सकते हैं पालक है जैसे चुकुंदर है, मश्रूम है, मटर है इसमें महरी प्याज भी डाल सकते हैं ये स्वाद में बिलकुल चीज सेंड़ुच की तरह लगता है दही में केलशियम भी पाया जाता है, ये हमारी हट्टियों को मजबूत करता है और दही हमारी ब्लड पेशर को भी कम करता है क्योंकि इसमें मैगनीशियम पाया जाता है दही हमारी शरीर को ठंडग भी परदान करता है इसमें अब हम बेंस, हरी मेट, अदरक, हरा दनिया, काली मेट और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे ये रेसिपी हेल्दी भी है और टेस्टी भी इसको बच्चे और बड़े सभी बहुत चाव से खाएंगे अगर इसका आपको और भी हेल्दी वर्जन चाहिए तो हम इसको बिना गी के भी सेख सकते हैं कर दो हम इसका आपको बड़े से खाएंगे कर दो हम इसका आपको बड़े सकते हैं इसको हम सेंड्विच मेकर और तवे पर दोनों पर बना सकते हैं अब तयार है हमारी हेल्दी और टेस्टी कर्ड सेंड्विच अगर रेसिपी आपको पतंद आईए तो प्लीज लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंड कीजिए और यह पताएए अगली रेसिपी आपको क्या चलिए